लंबशान छोड़ेंगे अब बेद प्रकास जी है तो एक्टिवीस्ट न्यूज चैनल से क्या-क्या दिक्कत है आपको दिक्कत फुड़ा है कि कमर के पास है कमर के पास कमर में दर्द रहता है हलका फुलका दर्द रहता और गेस कब्ज की भी दिक्कत है कि उवके सोजाई उल्टा हो कि रखना है एक पीछे कर लेंगे आओ यहाँ थोड़ा साथ कम्परिशन है यहाँ पे दर्द रहता है यहाँ रहता है जोर से बुलिए यह वला दर्द आपके इधर आता है क्या इधर आता है यहाँ पे यहाँ यहाँ फूर में थोड़ा कम्परिशन है दोनों पेर को शटाएंगे यहाँ दिखाएं केमरा में दिखिया यहाँ शोटनिंग है लगबल लगबल हाफ इंच का हाफ इंच से ज्यादा लेक छोटा बड़ा आएंगे इनका सर्वाइकल गर्दन अड़्जेश्मेंट करते हैं और नीचे जाएंगे एकदम सरीर लूज रखेंगे एकदम लूज लंबबituation लिए छोड़ेंगे लंबाबश अचलेंगे में छोड़ेंगे के लंबर कृण चौड़ेंगे हुआ है लंबा शांस से छोड़ेंगे हैं लंबा शांस छोड़ेंगे लंबा शांस लेंगे छोड़ी कि अब चले इधर थोड़ा सा खूम जाएए तो मेरे तरह इधर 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 साइड में और थोड़ा नीची जाएंगे इसको टुकाड़ेंगे बोड़ी एकदाम डिलैक्स लाम लूज लंबा शांस लेंगे छोड़ेंगे इसको पक्ठ़ेंगे बड़ा नहीं लंबा शांस लेंगे छोड़ेंगे रिलेक्स लंबा शांस लेंगे छोड़ेंगे लंबा सांप छोड़ेंगे देला डेला रिलेक्स रिलेक्स और नीची आजाएंगे रिलेक्स लंबा सांप लेंगे छोड़ेंगे रिलेक्स इस चीफनेस बहुत ज्यादा आपके सरीर में रिलेक्स लंबा सांप छोड़ेंगे रिलेक्स रखेंगे पीच में अजाएंगे और फ्राव उपर प्रिलेक्स तके बटी लंबर शांस लेंगे छोड़ेंगे तो आपो जाएंगे खाव जाएंगे और थोड़ा सा अगया है नीचे आना नीचे पैर वही रहेगा पैर वही रहिए पैर इनके थोड़ा सा पकाड़ी जिए समझ नहीं पारा है बोड़ी को गिरने दीजिए गिरने दीजिए गिरने दीजिए छोड़िए लंबर शांस लिजिए छोड़िए बैट जाई यहां अराम से डिला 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 कि अग्या कि अभी देखेंगे चल के बताएंगे हमको कोई दिक्कत है क्या है कैसा लग रहा है हलका फिलो रहा है पहले से हाथ उठाइए तो गर्दन घुमा के देखिए चारों तरफ फ्रस बैठ के देखिए नीचे नीचे बैठी नीचे अच्छे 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 बैठी जैसे बातरूं में बैठते हैं हाँ बैठी कि खड़ा हो यह बताएए चल के थोड़ा देख लीजिए इसके लिए फुरां करवा देते हैं और एक सेसन अब कैसा लग रहा है हलका लग रहा है ना कितना दिन से था आपका है फिक लंबा समय से हैं तो ट्रीट्मेंट के बारे में क्या कहना चाहेंगे आपकुश बताईए अपना स्वाड़ी छटकाने के इलाज को कहते क्या ख़िए ट्रीट्मेंट इसको बोलते हैं काई ट्रीट्रीट्मेंट का किया जाता है नितलब जो हम लोगा बोर्न या चाहिं जो आपने जगह से थोडा सव मिसलाइनट हो जाता है उसको यूलाइन करते हैं जैसे आप गाड़ी स्पाइन कभी मूब कर जाता है भारी समान उठाये गिर गये उसको अम लोग करते हैं अच्छे लोग आना चाहेंगे इस तरह के इलाज कराना चाहेंगे कहां आएड्रेस बंबे टाइंग बिल्डिंग कोल्नी मोड कंकड़बाग पटना कंकड़बाग डीस हां आठ लग बीस अच्छे लग तरह क्या है क्या थ्री अंडीट हम लोग कंसल्टेंसी लेते हैं और जो ट्रींग मेंट का चार्ज है ओकडिशन कम सार कि बीमारी कितना खराब है कितना लंबा चलने वाला या कितना कम नंसार इस पर डिपेंट करता है विलने का सिर्प झारेंस कंसल्टेंसी और कब मिलते हैं डेली मंडे टू सेटर्डे दस से दो और साम चार से आठ और शंडे इवनिंग रहता है मौर्निंग दस से दो ओपें रहता है इसमें कभी चौट लगा तो है कि इस फिर थोड़ा सा थाइम देंगे जैङ दो अल्ट्राशोनी कि कि इसमें थोड़ा से शेख लगेगा तब और पर होगा घ्र हागे लौका है देरे देर देरे देरे देर समें मौमेंट करना है क्योंकि ज्यादा दिन से तो इसमें लगेगा उसमें थोड़ा समय लगेगा सुजन को कम किया जाएगा दर्द कम हो जाएगा तो आपको लिलाज कराना है क्या बोले इसका नाम कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट ठीक बोले ना है वह लाज कराना है तो यहां पहुंचे कंकरबाग 20 अब बंबे डाइं बिल्डिंग बंबे डाइंग बिल्डिंग कोल्नी मोल कंकरबाग प्रेस्मेंट में है तो अब भी का मानकाल का फील करें आपको भी हलका फील करना है टाइए इससे मिलिए और रिलाज करेंगे